स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet दो आई हैं, 19A और 19B। ए आपकी हिंदी की है, बी आपकी ईवीएस की है, तो दोनों बनाऊंगी, आप लोग ले लेंगे। चलिए पहले इसे अच्छे से लेबल कर लीजिए। हिंदी की है लिख लीजिए, क्लास लिख लीजिए, डेट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। पढ़ना शुरू करते हैं। नमस्ते बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हम सबको कुछ नया सीखना, पढ़ना, जानना पसंद होता है। जैसे किसी को नए खेल खेलना, किसी को नए नृत्य सीखना यानी डांस करना, तो किसी को नई किताबें पढ़ना। और जब हम कुछ नया करते हैं तो हमें उसे बार-बार दोहराकर स्थायी करते हैं, यानी कि हम क्या करते हैं कि हम उसे बार-बार दोहराते हैं ताकि वो स्थायी हो जाए, यानी परमानेंट हो जाए, हम उसे भूलें ना। आज भी हम कुछ ऐसे ही मज़ेदार करेंगे, तो चलिए करते हैं। लिखा है प्रश्न नंबर एक, नीचे दो पोटलियाँ दी गई हैं, ये आपको दिख रही हैं दो पोटली। पहली पोटली में जो शब्द हैं उनके अर्थ दूसरी पोटली में बंद हैं, ठीक है, यानी कि पहली पोटली में जो आपको शब्द दिए गए हैं उनके जो अर्थ हैं वो आपको दूसरी पोटली में दिए गए हैं। क्या आप दोनों पोटलियों में से शब्दों के सही अर्थ खोज सकते हैं? अपनी कॉपी में एक बड़ी पोटली बनाकर उसमें दोनों शब्दों के अर्थ जो हैं वो आमने सामने आपको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ मैं आपको मैचिंग करवा देती हूँ, बाकी आप लोग खुद कर लेंगे। तो देखिए यहाँ लिखा है मंजूर करना, तो ये क्या हो जाएगा आपका स्वीकार करना, ठीक है। क्या लिखा है चकित, चकित माने क्या हो जाता है आपका हैरान हो जाना, ठीक है। उसके बाद क्या विजय, विजय माने होता है जीत। उसके बाद लिखा है गवाना, गवाने के मायने हो गया खोना। सील, सील माने होता है एक तरह का पत्थर, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे तो आपके काम आसान करने के लिए जिस कलर का क्वेश्चन है उसी कलर का इधर आपको आंसर दिया गया है, आप इससे भी सहारा ले सकते हैं। बाकी मैंने आपको बता दिया। आगे चलते हैं। आइए आज हम अपना एक शब्दकोश बनाते हैं। अपने नाम के हर अक्षर से एक शब्द लिखिए और उसके सामने उसका अर्थ लिखिए। आप उसका एक चित्र भी बना सकते हैं। घर के बाकी सदस्यों के नाम से भी आप अपने शब्दकोश को बढ़ा सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि मान लीजिए मेरा नाम रमा है, तो मैंने क्या लिखा र और म, तो पहला है र, रा से क्या हो गया रंगीन, रंग से भरा हुआ, तो यह मैंने रंगीन चित्र बना दिया, ठीक है। म, माँ से माली लिख दिया, माली किसे कहा जाता है देखभाल करने वाले को, तो यहाँ माली हो गया। अब मान लीजिए अगर मेरा नाम श्याम है तो एक हो जाएगा श और दूसरा हो जाएगा माँ, श्याम, ठीक है। तो अब हम शाह से क्या बना सकते हैं, शाह से हम बता सकते हैं षटकोण, जिसमें बहुत सारे रंग होते हैं, फिर यहाँ हम षटकोण का चित्र बना देंगे।
माँ माँ से हम मछली बना सकते हैं। मछली किसे कहा जाता है? जो पानी में रहती है। उसके बाद हम यहाँ मछली का चित्र बना सकते हैं। है ना आसान? तो आप कर लेंगे। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ आपको अपने नाम के हिसाब से करना है। अब यहाँ आपको आगे दिया गया है, आओ बातचीत करें। तो लिखा है, प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि इस चित्र में दिख रहे व्यक्ति आपस में क्या बात कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उन, उनके संवाद को ज़ोर ज़ोर से बोलिए और अपनी कॉपी में भी लिखिए। तो हम हो सकता है यहाँ पे दादी है, ये इनका पोता हो सकता है, दादी माँ कह रही हो मुझे छोड़ आओ मंदिर तक, तो ये कह रहे हो चलिए मैं आपको छोड़ के आता हूँ। हो सकता है ये बच्चा पूछ रहा हो दादी कहाँ जा रही है, मैं भी चलूँ, कहते हैं हाँ ठीक है चलो, है ना। तो कुछ भी हो सकता है, जो आपको अच्छा लगे आप उसे लिख सकते हैं। फिलहाल मैं आपको एक संवाद करा देती हूँ, अगर आपको वो पसंद आए तो आप वो लिख लीजिएगा, नहीं तो जो आपको अच्छा लगे आप उसे लिख सकते हैं। अब जैसे ये कहेंगे, दादी कह रही है <clears throat> मेरे साथ बाजार चलो, ठीक है। तो अब ये रामू क्या बोलता है, ठीक है दादी माँ, ठीक है, यानी ठीक है दादी माँ, चलता हूँ मैं आपके साथ, ठीक। तो इसे आप लोग कर लेंगे। चलिए तो आज की worksheet को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.